नमस्कार, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं Arthvardhan चैनल में। NJ Mutual Fund अपना एक नया nfo लॉन्च करने जा रहा है, जो कि है NJ ELSS Tax Saver Scheme। ये nfo थर्टीन्थ मार्च को ओपन हो जाएगा और नाइन्थ जून को क्लोज हो जाएगा। इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से आप अपना टैक्स सेविंग भी कर सकते हैं। टैक्स सेवर स्कीम या फिर जिसको हम ELSS स्कीम भी कहते हैं, उसके अंदर अगर हम डेढ़ लाख रुपए जितना इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अंडर सेक्शन एटी सी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर टैक्स डिडक्शन भी देखने को मिलता है, मतलब हमारा टैक्स सेविंग भी होता है। आपको यहाँ पर हमेशा ये याद रखना है कि ELSS जो स्कीम होती है उसके अंदर तीन साल का लॉकिंग पीरियड रहता है। मार्केट में इसके जैसी और भी कोई स्कीम अवेलेबल नहीं है, मतलब कि ऐसी कोई स्कीम जिसके अंदर सबसे कम लॉकिंग पीरियड रहता हो। मात्र mutual fund के अंदर ही ELSS स्कीम, जिसको हम टैक्स सेवर स्कीम कहते हैं, उसके अंदर ही सबसे कम हमें लॉक इन पीरियड देखने को मिलता है। तीन साल के बाद जैसे ही आपका लॉक इन पीरियड खत्म होता है, आप अपने पैसों को रिडीम कर सकते हो। NJ ELSS Tax Saver Scheme thirteen March को ओपन हो जाएगा और नाइन्थ जून को क्लोज हो जाएगा। इस फंड का बेंचमार्क रहने वाला है निफ्टी 500 TRI और इस फंड का एग्जिट लोड रहेगा नील, मतलब आपको अपने पैसों को रिडीम करने के समय किसी भी तरीके का एग्जिट लोड पे करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। इस फंड का NAV और एक्सपेंस रेशियो जैसे ही nfo पीरियड खत्म हो जाएगा आपको देखने को मिल जाएगा। ये एक ओपन एंडेड कैटेगरी का फंड रहने वाला है, मतलब इस फंड के अंदर आप कभी भी अपने पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हो, लेकिन रिडम्पशन के समय आपको तीन साल जितना वेट करना पड़ेगा। ये रेगुलर और डायरेक्ट दोनों ही मोड में अवेलेबल रहने वाला है। इसमें आपको ग्रोथ और डिविडेंड दोनों ही ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। अगर आपको अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो आप SIP, lump sum, SWP या स्ट्रिप चारों में से किसी भी मोड में अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपको अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो लमसम मोड में मात्र फाइव हंड्रेड रुपीज़ से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो, या फिर अगर आपको अपनी SIP start करनी है तो मात्र फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ से आप अपनी SIP start कर सकते हो। अगर आपको अपने पोर्टफोलियो को रिव्यू करवाना है या फिर और भी कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट करना है तो नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हो और हमसे गाइडेंस ले सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर आप क्लिक करके अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। Mutual fund के अलावा यहाँ पर आप insurance, FD, pre IPO, PMS और डिबेंचर्स जैसे अलग-अलग ऑप्शंस को भी चेकआउट कर सकते हो। इस फंड के asset allocaion की बात करें तो इक्विटी पोर्शन में यहाँ पर मिनिमम 80% से लेके मैक्सिमम 100% जितना asset allocaion रहने वाला है, और डेट पोर्शन में यहाँ पर मिनिमम 0% से लेके मैक्सिमम 20% जितना asset allocaion इस फंड के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। डेट पोर्शन में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट लिक्विडिटी को मेंटेन करने के लिए किया जाता है।
इस फंड के मैनेजर रहने वाला है विरल शाह, जिनको 10 साल से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस है। इन्होंने अपना करियर एनजे ग्रुप से ही शुरू किया है। अगर इनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन चेक करें तो इन्होंने अपना बीई कंप्लीट किया हुआ है और साथ में एमबीए इन फाइनेंस भी कंप्लीट किया हुआ है। अब मेरा क्या मानना है इस फंड के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको ये बात हमेशा ध्यान में रखनी है कि यहाँ पर तीन साल का लॉक इन पीरियड रहने वाला है। अगर कोई अनडिसिप्लिन इन्वेस्टर है तो इनको ELSS स्कीम के अंदर जरूर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपका तीन साल का पीरियड लॉक इन का रहता है। अगर आपने और भी कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो आप इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करके अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर पाओगे और ये टैक्स सेविंग के लिए बहुत ही अच्छा फंड बन सकता है। अगर आपको mutual fund, pre IPO, fixed deposit, insurance, PMS और डिबेंचर्स जैसे अलग अलग ऑप्शंस को भी चेक करना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग किसी भी तरीके का क्वेश्चन है तो आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर फॉलो करके अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हो। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.